तेजस्वी यादव एक बार फिर से सुर्खियों में हैं इस बार ना तो वो लालू यादव की वज़े से सुर्खियों में हैं ना ही खुद के वज़े से इस बार वो मुख्य मंत्रे नितीश कुमार के वज़े से चर्चा में आये हैं कहें तो वो केवल चर्चा में ही नहीं बलकि बिहार से लेकर नाश्मनल मीडिया तक की नजर उन पर लग गई है दरहसल नितीश कुमार ने 13 दिसंबर 2022 को महागटबंधन की खुई बैठक के बाद साफ कह दिया कि 2025 में तेजस्वी यादव नेत्रित्व करेंगे इतना ही नहीं इसके ठीक एक दिन पहले भी नितीश कुमार ने कहा था कि हम अब बहुत काम कर लिए हैं आगे से अब तेजस्वी को ही करना है आखिर अचानक ये नौबत क्यों आए या इसके पीछे कोई रंड मीती है और यही हमारा विशह है ऐसे में हम आज आपको नितीश कुमार के प्लान और तेजस्वी यादव को कमान के पांच संभावित कारणों को बताएंगे सबसे पहले पांचवे नंबर की बात करते हैं दरसल तेजस्वी यादव बिहार में सियासत की नई पटकता लिखने में जुट कए हैं वे अपने पिता लालु यादव के साय से बाहर निकल कर राजनीती की नई इबारत लिखने की कोशिश कर रही हैं इसमें उन्हें एक हद तक सफलता भी मिल रही है च्वाहे बिहार विधानसवत चुनाव का मामला हो च्वाहे MLC चुनाव का मामला या फिर सडक से लेकर सदन तक में अपनी बातों को रखने का मामला हो हर जगर तेजस्वी ने ये साबित किया है कि वे अब राजनीती के तुरंदर खिलाड़ी हो गए हैं और वे आज के नए पुरारे राजनीती से आगे चल रहे हैं नितीश कुमार भी तेजस्वी में बिहार का भवश्य देख रहे हैं पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स की अगर माने तो आप ये भी कह सकते हैं कि तेजस्वी यादव में लालु यादव के साथ ही तीश कुमार के भी सियासी गुण है और जब दोनों नीताओं का गुण एक आदमी में आ जाए तो आप समच सकते हैं क्योंकि सियासी ताकत कैसी होगी यही वज़ा है कि लालु यादव ने तो अपनी छोटी बेटी तेजस्वी यादव को पहले ही पार्टी का उत्राधिकारी मान लिया वही अब नितीश कुमार ने भी ये मान लिया है कि बिहार का भवश्य तेजस्वी है अब बात करते हैं चौथे नंबर की हाजर जवाबी के साथ ही पब्लिक फ्रेंडली होना किसी भी नीता के लिए जबरदस्ट अचीवमेंट है और ये दोनों गुण तेजस्वी यातव में कूट कूट कर भरे पड़े हैं दरसल हम बात लालू यादव की करे या नितीश कुमार की दोनों नेताओं को बिहार के साथ ही पूरी दुनिया जानती है लालू का ठेट भिहारी अंदाज तो नितीश कुमार की सोशल एंजिनेरिंग का कोई जोड नहीं है ये दोनों नेता उम्र के साथ सीखे उन्हें उम्र के साथ अनुभवाया लेकिन तेजस्वी आदव ने तो नीतागिरी में आने के साथ ही हाजर जवाबी शुरू कर दी इतना ही नहीं युवा है और उनका अपना स्टाइल है इसलिए पब्लिक फ्रेंडली भी तुरंत हो जाते हैं इस साल के शुरुआत का वाक्ष्या आपको याद होगा पटना के बाबू सभागार में आयोजित परशुराम जहनती में तो उनका पीला गमचा वाला स्टाइल सोशल मीडिया पर गजब का वायरन हुआ था पीला गमचा टाइट कर जब तेजस्वी आदव मच पर आए तो भूमिहार के बड़े बड़े नेता भी उनके स्टाइल पर फिदा हो गए जबकि उसी कारिक्र में भूमिहार और ब्रामन जाती से बीजेपी, कॉंगरेस और जेडियू के कई बड़े नेता मौदूद थे लेकिन तेजस्वी आदव अपने स्टाइल से महफिल लूट ले गए फिर ये आदा नितीश कुमार को भला क्यों नहीं अच्छा लगे तीसरे नंबर पर सामाजिक ढयाय के साथ ही समाजवाद की बात ये तो अब जानते हैं कि लालुयाद अब सामाजवाद के मसीح कहे जाते हैं जबकि नितीश कुमार समाजवाद के सबसे बड़ी नीता कहलाते हैं इनकी शक्ति को नरेंद्र मोदी से लेकर अमिट शाह तक जानते हैं 2019 के लोग सभचुनाव में अमिट शाह ने पटना में आयूजित सभा में कहा था कि बिहार में तीन ही सियासी शक्ति है तीन सिक्तियों में क्रम शाह, बीजपी, आरजेडी और खुद नितीश कुमार इन मेंसे नितीश कुमार जो धर जाते हैं उधर की सरकार बदल जाती है और ये बिहार के साथ ही पूरा देश लगातार देख रहा है कि नितीश कुमार जब जब हटे तब ता बीज़पी के सरकार बिहार में चली गई मुख्यमंत्री की कुर्सी पर तो नितीश कुमार ही रहे लेकिन उप मुख्यमंत्री बदल गए इतना ही नहीं प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी भी एक बार कह चुके हैं कि जेपी और लोहिया के बाद सबसे बड़े समाजवा दीनितीश कुमार है दूसरी ओर लालोय आदव आज भी समाज़िक न्याय के मसीह कहे जाते हैं वे हमीशा से समाज़िक न्याय की बात करते थे वे आज भी करते हैं लेकिन तेजस्वी आदव समाज़िक न्याय के साथ ही समाजवात की भी बात करते हैं साथ ही वे समाज के सभी वरकों को लेकर साथ चलने की बात करते हैं उन्हें स्वर्णों से भी कोई परहेज नहीं है। लोगों नी तेजस्वी का भूमाय समीकरन भी देख लिया है। भूमाय मतलब मुस्लिम और यादव के साथ भूमियार समाज। और यही वज़ा थी कि नितीश कुमार जब एंडिये में थे तब भी उने तेजस्वी की कई बाते अच्छी लगी थी। अब बात दूसरे नंबर की। इस नंबर पर पहले लालू यादव की बात करते हैं। लालू यादव शुरू से मुस्लिम, यादव, दलित, उबी से आदे की बात करते रही हैं। और इसी वज़े से उनसे खास कर स्वर्ण वोड आज भी दूर बना कर रहते हैं। हालाकि नितीश कुमार सभी वर्गों को साथ लेकर चलने की बात करते हैं। फिर भी उनसे कई तब के बाहर हो जाते हैं। लेकिन तेजस्वी यादव अपनी नई धारा को लेकर आगे बढ़ रही हैं। वे A to Z की बात करते हैं। A to Z में उन्ही सफलता भी मिल रही है। उन्हें लोग स्वीकार भी करने लगे हैं। तेजस्वी यादव, मुस्लिम, BC, OBC दलेतों के साथ ही स्वर्णों और वैशियों को भी उसी सहचता और अपना पंसे तरजीह दे रही है। आरजेडी का सांगठिनिक चुनाव हो अत्वा, विधान सभा या लोग स्वा चुनाव प्रताशियों को जातियों के अनुपात से ही उतारने की कोशिश कर रही है। इन्होंने नारा भी दिया है कि आरजेडी अब A-2-Z की पार्टी है जो हर किसी का प्रतिने धित्वत करेगी। इस रणमीती के तहट उन्होंने आरजेडी के पोस्टरों स सबसे पहले परिवार के लोगों को हटाया। ताकि वैसे लोग पार्टी से जुड़ सके जो अब तक उनके परिवार से परहेस का रहे थे। जातिय जनकर्णा की मांग को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी से मिले। तब उन्होंने नितीश कुमार के सामने ही मीडिया को ब्रीफ कर देश व्यापी सुर्खियां बटोरी थी। इंडिया टुड़ी ने तो तेजस्वी यादफ को देश के सौय वाउंग की लिस प्रुष्टे में जबरदस्त मिठास आ गई है सगे चाचा भतीजे के बीच जो अपनापन वाली बात होती है वही बात अब इन दोनों के बीच नजर आ रही है। पॉलिटिक्स में कुछ ही स्थाई नहीं कोता है इसके बाद भी कुछ संबंधों को इगनोर नहीं कर सकते हैं। और ये महागटबंधर सरकार की दूसरी पारी में देखा जा रहा है। इन युक्ती पत्र भी पटने लगे हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज ये है कि 2015 की तुलना में इस बार लालू यादफ पॉलिटिक्स की में स्ट्रीम में नहीं है। और ट्यूनिंग इस बार चाचा भतीजे के बीच है। और तेजस्वी की और इशारा करके नितेश कमार म धुलना लालू नहीं है।